हेलो फ्रेंट्स आजाते हैं हम लोग बात करेंगे कि अर्थ सास्त जो है ना उसमें समझ्टी अर्थ सास्त का विश्यक का उद्भव कैसे हुआ तो एकनॉमिक्स तो चली रहा था अब एकनॉमिक्स में एक नई ब्रांच निकल करके आगी मैक्रो एकनॉमिक्स ठीक है पहले ऐ लेकिन कुछ ऐसा हुआ जिसने उस समय के अर्थ सास्तियों कुछ अलग तरह से सोचने के लिए मजबूर किया क्या हुआ उसकी बात करेंगे तो यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टन और बहुत ही इंट्रेसिंग करेक्टर थे जॉन मेंड़ की उनका नाम आता है बहुत ब पढ़ाई लिखाई की इंग्स कॉलेज है इंग्लैंड में वहां पर ही हुई थी और बाद में उसी की दीन मन गया थे बहुत इंटिलक्शली स्कॉंग थे और साथ में प्रथम वेश्विद्ध हुआ था जब 1918 के बाद कंपीट हुआ था तो 1919 वगरा में उसके बाद इन्ह काफी अच्छा उन्होंने काफी सक्सेफुल शूड बूला जाता है क्या शूड़ तो काफी चतुर और चालाक सटे बाज बूला सकता है इस सटे बाज होते एक तरह के तो इस फॉरें एक्षेंज में नहोंने यहांसे चाफी पैसा कमाया और घुम्मिला करके उस ऐसे किता यह कब लिखी थी 1936 में तो 20 सती में यानि की 1991 से लेकर 1999 या 2000 तक के बीच में इस time period में economics पे लिखी जाने वाले किताबों में से सबसे आदा influential किताब मानी आती है इनकी, बहुत smart आती थे, अब क्या किया इन्होंने ऐसा कि इनका नाम इतना ज्यादा आ गया और इनकी को बोला है कि इनके वेज़े से macroeconomics इस तरह से start हुआ क्यों बोला जाता है इस तरह की बाते हैं तो आपको सुझ में आएगा कि हुआ क्या थे ना कि इनके पहले की से पहले यह माना जाता था कि हम लोग ने अभी भी मार्केट में की बात करते हैं कि कहां पर चीटे संतलित हो रही ह है और ultimately रहेगा संतलिती कितनी मांग होगी कितनी पूर्टी होगी वह बदलेगा लेकिन संतलन में रहेगा तो हमेशा हम लोग संतलन की तरफ पहुंसते रहेंगे इस तरह का माना जाता था तो कहा क्या जाता था उस समय पर कि जितने भी क्योंकि संतलन में है तो अगर कोई लाग रिन थोड़े समय में लंबे समय में आपको मिल जाएगा तो ऐसा माने जाता था कि सारे स्ट्रमें जो काम करने के इच्छुक हैं उन्हें काम मिल जाएगा और सारे कारखाने अपनी पूर्ट चंता के साथ कार करते रहेंगे यह कीन्स से पहले की सिती थी ठीक है जब त इसकी बिवाद का अभी प्राखाने यह बहाएगा कि उनके बीश में तीन पर्षिट की बेरुजगारी दर रहा करती थी वह कि 25% की हो गई थी ऐसा सोच लीजे कि देश में वो लोग विरोजगा इधर होती क्या आप समझ लीजे पहले तो देखो किसी भी देश में सारे लोग तो काम ढूंड नहीं रहे होते जो बच्चे हैं वो तो ढूंडेंगे नहीं तो हम लोग ऐसा मानते हैं अपने हाँ पर 15 साल स चोटे लोगों को तम काउंड करते ही नहीं लेवर फोर्स में और 64 साल के बड़े लोगों को भी नहीं करते हैं तो 15 साल से 64 साल के वो लोग जो काम करना चाह रहे हैं काम को ढूंड रहे हैं ठीक है उन लोग को लेवर फोर्स का जाता है अब जो लोग काम करना चाह रहे हैं और धूंड रहे हैं, उनमें से 25% लोगों को काम नहीं मिलना है, 75% को मिलना है, ठीक है, यानि कि जो काम करनी हो कि उम्र के लोग हैं, उसमें से 25% लोग ऐसे हैं, जो काम धूंड रहे हैं, लेकिन उनको काम नहीं मिलना, जो धूंड नहीं रहे हैं, उनको भी उनको काम नहीं म हुआ था 1929 से बढ़ते बढ़ते 1933 के बीच में यह बढ़ता चला गया था क्या बढ़ती चलीगी थी जो unemployment का rate है तो ऐसा देखा गया यार कि पहले तो ऐसा बुला जाता था कि जो काम करना चाहरे उसको काम मिली जाएगा यहां तो ऐसा हो नहीं रहा और इस ती खराब एक पिहाई की गिरावट हो गई 67 परसेंट बचा अलग भग तो ऐसे में यह सोचा गया कि जो हम लोग माइक्ट्र एकनॉमिक्स वाले अंगल से चीनों को देखते हैं उसको कुछी और तरह से देखने के आवशक्ता है अर्थ वियोस्था में सारे छोड़े छोटे शक्तिया मिला करके बड़ी शक्ति तो चली रही लेकिन कुछ और भी है जो चल लाए तो कुछ और किस तरह से दिखा जाए तो एक अलग तरह से अर्थ वियोस्था को देखने का नजरियार ढूने की कोशिस करने लगे कौन लोग जो हमारी अर्थ सास्वित एकनॉमिस तो फ़र है याद पर यह पहले वीडियो हम लोग ने क्या बात किती कि ऐसा दिखाए पड़ता है कि एकनॉमिमें बहुत सारे इसे सेक्टर जिसमें रोजगार अगर एक साकर में अबढ़ रहा है तो हम लोगे इसलिए से एक मेसिनरी गोट ले सकते हैं पूरी अर्थ वहस्ता में वस्तूं और से वाउं को रिप्रेशन करने वाला हम लोग ने इसकी बात की थी तो पहले नहीं पता था, यहां तो हम लोग यह बात कर रहा है कि उद्भव कब हुआ था, कब माही बाक्तरी फामिक्स मन करके आया था वह था हम आज मालू हमें के वैसा कर सकते हैं, क्यों कर सकते हैं, क्योंकि इन्हों नहीं यह देखा कि इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं और फिर इन उनने जो किताब लिखी थी, तो यह आपका 1929-1933 के बीच में चला फिर दीरे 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 रिशेशन था वह दूर होना इस्टार्ट हो दिप्रेशन हो गया था एक लिए और वी जद्ध हाल खराब हो थी तो इसको इसको डिप्रेशन बोलते हैं, फिर वहां से रिकबरी स्टार्ट हुई, इन्होंने से 36 सुन की किताब आती है, the general theory of interest, employment, interest and money, ठीक, अच्छा, तो कीन साहब थे न, उसके बाद इनका एक statement है, जो बहुत यारा famous है, और वो statement आता है, in the long run, we are all dead, ठीक है, क्यों आता था ऐसा, तो समझेगा, थोड़ा सा difficult हो आम है, बस एक ही आम है, और कुछ नहीं है, अब हमारे पास उस अर्थवस्ता में एक सौर रुपय का नोट चापा गया, अब सौर रुपय का नोट चापा गया, और कुछ है नहीं खरीदने को, एक ही चीज है, तो आप सौर रुपय से क्या खरी सकते हो, याम खरी सकते हो, इसके जगे क्या किएगया, सो की जगे आपको 1000 का नोट छाब दिया गया, अब अर्थठ में हैं तो एक ही आम तो ऐसा थोड़ी है कि आप 10 हाम खरीप आओगे तो अब वही आम 1000 रूपै का हो जाएगा, क्या हो जायगा 1000 रूपै का हो जाएगा, तो ये चीज तो अगर पूरे अर्थ होस्ता किस तर पर हम लोग बहुत जदा सब को वास्तव में जो वस्तवे हैं सब के पास ही पैसा होगा तो एसी सिती में जब इस तरह की जो चीज सोची आती थी कि अगर आप ज्यादा पैसे चाप दोगे तो अर्टिमेटरी सारी चीज़े महंगी हो जाएंगी या उनके दाम बढ़ जाएंगे लेकिन इसके साथ में क्या वो पैसा चापना लोगों को और ज्यादा एक्कॉमिक एक्ट्विटीज करने के लिए प्रेडित कर सकता है खास्त और से कब जब रिसेशन चल लाओ तो उन्हों हो और आप यह नहीं बता पा रहे हो कि चीज़े खराब चल ली और आप सही कैसे घर पाओगे तो फाइदा क्या है और लॉंग रन की आप क्या बात करते हो लॉंग में तो अफसलों मर जाएंगे ठीक है तो यही उनका इस्टेट्मेंट था इन लॉंग और अगला वीडिय प्रिशात्मिक वीडियो यार चैप्टर ही वैसा है तो आर्व समझे लेते लेते पढ़ते रहो और इंट्रेस्टिंग रहेगा आप जॉन में नट कीज के ऊपर कुछ कुछ देखिए को आपको काफी मज़ा आएगा कभी टाइम मिला तो मैं आपको लग से बताऊंगा मिल जरूर दें अपनी क्लास का उद्दे से आप सभी के लिए आप ही की भाशा में गुणवत्ता पूंट सिक्षा उप्लब्ध कराना है कख्षा बारे तक के सभी प्रमुक विश्यों पर हम वीडियो बना रहे हैं और कुछ विश्यों पर वीडियो आपके अपने चैनल अपन क्लास की ही अन्य प्लेलिस्ट पर अप्लोड भी हो चुके हैं ज्यान के प्रकाश से देश को सशक्त बनाने के हमारे इस प्रयास में इस चैनल को सब्सक्राइब करके और लोगों के साथ शेयर करके अपना अपहमों लियोगदान जरूर ने बढ़ेगा इंडिया तो बढ़ का इंडिया